नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि लाइट सॉप्टेर में Employee या फिर स्टाफ का record आप कैसे? Enter करेंगे Employee को record करने के लिए Home Screen में देखेंगे Employee बटन से Direct Enter कर सकते हैं या फिर आप Employee मेनू में जाकर Employee सेलेक्ट करेंगे Then आप Add Employee करेंगे रहेगा, then आप Employee का नाम लिखेंगे यहाँ पर जाने उसको कौन से position पर काम कर रहे हैं वो पिता जी का नाम नोट करेंगे या फिर ब्लैंक शोड़ सकते हैं इस पॉस ने में अट करेंगे, पतिया पत्नी का नाम या फिर उसको ब्लैंक शोड़ सकते हैं इड्रेस उनका नोट करेंगे, country, state, city इड्रेस से उनका नोट करेंगे नोट करेंगे, इड्रेस उनका लागके, इड्रेःस taken दीट अनका देगे इड विर्थिश एड़ करेंगे, इमिल एड़ी अगर है तो एड़ करेंगे, स्टेटस में यहाँ दो आप्शन है, लाइव या लेव, अगर वो इंपलॉई आपके अहाँ भी कारे रथ है, याँ काम कर रहा है, तब उसके लिए लाइव सेलेक्ट करेंगे, अगर वो छोड़ के चला जाता है तो लाइव सेलेक्ट कर लेंगे, एड़िट करके चेंज कर सकते हैं बाद में इसको आप, अभी इसको लाइव सेलेक्ट करते हैं, याँ उनका आईड़ी प्रूफ, अगर कुछ है, जैसे आधा नमबर है, यहाँ पर आधा नमबर एड़ करेंगे, date of joining, कब आपके यहाँ वो काम में जॉइन किया है, मंतिल सैलरी आप कितना प्रवाइट करते हैं उनके, description वे आप कुछ note करना चाहेंगे, पर load कर सकते हैं यहाँ पर, then आप save कर लेंगे, देखिए आपका record यहाँ पर आगया, ऐसी करके एक एक आप जितने भी आपके पास employee है, उनका record आप add करके रख सकते हैं, next add करते हैं, देखिए आप employee ID auto generated हो गया आपका, next हो गया, कर दो कर सकते हैं, शेखिए आपका, next है भी आपका, next है, झाल झाल यहां से चेक कर सकते हैं सर्च करने के लिए यहां पर इंपलाई आडी कर आप यहां से चेक कर सकते हैं इस तरह आप लैड शॉप्ट्वयर में इंपलाई आड करते हैं झाल